Khushi fashion Hindi channel को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि टेलरिंग से जुड़ी सारी अपडेट आपको मिलती रहे।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। khushi fashion hindi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं umbrella lehenga का कटिंग। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम ये लाइनिंग ले ली है, तो ये अस्तर है। तो हमने ये जो अस्तर है वो 3 मीटर लिया है। 3 मीटर की ज़रूरत है, लेकिन हमने 5 मीटर लिया है क्योंकि इसमें हमें जो घेर है इसका उसमें हमें बुकरम लगाना है। तो वो बुकरम कैसे लगता है वो नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तो ये वीडियो में हम सीखेंगे इसका कटिंग। तो ये जो है वो मेन फैब्रिक है। तो ये मेन फैब्रिक है वो हमने लिया है 4 मीटर, क्योंकि ये जो इसका पन्ना है वो थोड़ा सा छोटा है, यानी कि ये जो प्रिंट है, वर्क है इसमें, वो वर्क साइड से थोड़ा थोड़ा कम है, वो हिसाब से इसमें ज़्यादा चाहिए। वरना सिंपल umbrella lehenga होता है उसमें हम 3 मीटर का कपड़ा यूज़ करते हैं और 3 मीटर अस्तर यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले ये जो लाइनिंग है अस्तर, वो हमें जितना ज़रूरत है उतना इस तरीके से बिछा देंगे और ये डबल लेंगे। इसके बाद यहाँ से हम इससे ये जो है कपड़ा वो सिल्क है, तो वो हिसाब से यहाँ पर हम ये जो है वो लचक है ज़्यादा है, तो इससे हमें बिछाने में थोड़ा सा समय लगता है। तो हमें ध्यान से इस तरीके से डबल बिछा लेना है। लहंगे में एक साइड जो है वो डायरेक्ट होता है और एक तरफ है वो हम जॉइंट लगाएंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से हम बिछाएंगे। तो ये वाला जो भाग है वहाँ पर जॉइंट नहीं आना चाहिए, एक ही साइड लहंगे में जॉइंट आता है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम जॉइंट लगाएंगे। जॉइंट यानी कि ये जो साइड सिलाई होती है वही, तो साइड सिलाई लहंगे में एक ही तरफ आती है, तो वो बिछाते वक्त हमें खास ध्यान रखना है और एकदम सही से हमें बिछा लेना है, कहीं पे भी क्रीज नहीं होनी चाहिए, वरना ये जो लहंगा है वो थोड़ा सा छोटा बड़ा हो सकता है। तो इस तरीके से हमने परफेक्टली बिछा लिया है। तो यहाँ पर हम सिलाई लगेगी तो ये जो दोनों भाग है वो सेम हो जाएगा। अब हमने सबसे पहले मेजरमेंट देख लेते हैं। तो इसकी जो लंबाई है वो 38 इंच है और इसका जो कमर का भाग है वो यहाँ पर 40 इंच है। तो यहाँ पर हम ऐसे 9.5 इंच पर मार्किंग करेंगे, क्योंकि यहाँ पर तो हल्का सा राउंड आएगा, तो वो हिसाब से 10 इंच हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इस तरीके से स्ट्रेट मार्किंग करेंगे। उसके बाद हल्का इस तरीके से यहाँ पर राउंड के लिए मार्किंग करेंगे। मार्किंग कर सकते हैं, बाकी ऐसे ही हम हमारे हिसाब से यहाँ पर राउंड हम ड्रॉ इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये जो राउंड है उसमें आधा इंच प्लस हो जाएगा, तो ये जो है वो 10 इंच होगा, यानी कि 4 फोल्ड होता है। तो ये 40 इंच की कमर इसकी कंप्लीट हो जाएगी। तो ये 10 इंच हो गया है यहाँ से इस तरीके से। तो अब हम इसे यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। लेंथ में 1 इंच का बेल्ट का इसमें हम माइनस करेंगे और उसके बाद जितनी लेंथ है 38 की लेंथ थी तो 38 पर यहाँ पर मार्किंग करेंगे। पहले से ही हम 1 इंच ऊपर से बेल्ट का अलग करेंगे और ये जो अस्तर है वो हिसाब से 1 इंच और छोटा कटिंग करेंगे, क्योंकि मेन फैब्रिक है वो थोड़ा बड़ा होता है और ये जो अस्तर होता है वो थोड़ा सा छोटा होता है। तो यहाँ से इस तरीके से परफेक्टली हमें मेजरमेंट करना है और यहाँ पर 1 इंच और छोटा करेंगे, यानी कि यहाँ पर ऊपर बेल्ट का 1 इंच का छोड़ेंगे और यहाँ पर 37 का मार्किंग करेंगे और 1 इंच जितना फोल्ड होगा, यानी कि 2 इंच जो है वो मेजरमेंट से छोटा होगा अस्तर। और अब यहाँ पर ये जो हमने मार्किंग की है वो इस तरीके से हम मिला लेंगे। तो ये जो अम्ब्रेला लहंगे का अस्तर है उसमें हमने ड्रॉ कर लिया है और अब हम इसे कटिंग भी कर लेंगे। तो ये umbrella lehenga का जो अस्तर है वो हमने कटिंग कर लिया है। अब यहाँ पर हम जॉइंट लगाएंगे। तो ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पर ज़्यादातर umbrella lehenga होता है उसमें जॉइंट होता ही है इस तरीके से क्रॉस। तो जॉइंट के लिए हम इस तरीके से यहाँ पर ये जो डायरेक्ट भाग है वही लेंगे और अब हम इसे यहाँ पर इस तरीके से बिछा लेंगे और यहाँ पर इतना इतना प्लस रखेंगे ताकि ये जो जॉइंट आएगा वो हिसाब से हमने थोड़ा जॉइंट बड़ा ही कटिंग करेंगे, बाद में वो जो भी होगा एडजस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से बराबर होगा और इतना हमने एक्स्ट्रा रखा है जॉइंट के लिए, तो आप भी इतना ही एक्स्ट्रा रखिए तभी ये जो है वो एकदम परफेक्ट बैठेगा। तो यहाँ पर ये जो जॉइंट है उसमें ये भाग है वो सीधा है और यहाँ पर जॉइंट आएगा, तो उसमें ये जो जॉइंट है उसमें भी बीच में एक जॉइंट लगाना पड़ेगा, तो जॉइंट बाद में हम लगा लेंगे।
फैब्रिक जो है वो लेंगे। तो ये मेन फैब्रिक भी हम सेम टू सेम उसी तरीके से बिछा लिया है। तो यहाँ पर ये जो भाग है वो प्लेन है, तो प्लेन भाग से वो हमने निकाल दिया है और नीचे के साइड है वहाँ पर भी प्लेन है, वो हमें निकालना पड़ेगा। तो वो हिसाब से कपड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा चाहिए, बाकी 3 मीटर में हो जाता है, लेकिन इसमें 4 मीटर चाहिए क्योंकि इस तरीके से प्लेन है तो वो सारा कपड़ा है वो वेस्ट जाएगा, तो वो हिसाब से कपड़ा है वो कम हो जाता है। तो इसमें हमें जो लेंथ है उसमें भी जॉइंट भी बहुत बड़ा आएगा और साइड में भी जो कटिंग करने में है वो हमें प्रॉब्लम आएगी। तो वो हिसाब से हम ज़्यादा कपड़ा ले मंगवाएंगे। तो उसके बाद यहाँ पर ये जो भाग है उससे कटिंग करेंगे। हमारे पास जो अस्तर है वो हम इसे इस पर बिछा देंगे। तो इसकी जो लेंथ है वो 38 इंच की है, तो 38 इंच की यहाँ पर 38 पर परफेक्ट मार्किंग करेंगे और थोड़ा सा बड़ा रखेंगे ताकि वहाँ पर सिलाई आएगी। तो वो 38 से थोड़ा सा प्लस रखेंगे और यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। तो इसमें हमने 39 का मार्किंग किया है क्योंकि इसमें फोल्ड के लिए आधा इंच जितना जाएगा, तो वो हम फोल्ड का जो है वो एक्स्ट्रा छोड़ना पड़ेगा। प्लेन वाला हिस्सा है भाग वो हमने कटिंग कर लिया है और यहाँ पर भी हम जहाँ पर भी मार्किंग की है वो मार्किंग के हिसाब से कटिंग करेंगे। तो ये जो कपड़ा है वो थोड़ा मोटा है और वर्क है, तो इसमें कटिंग में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आसानी से इसे कटिंग करेंगे। तो ये जो है वो हमने कटिंग कर लिया है। अब इसका जो जॉइंट है वो हम कैसे कटिंग करेंगे वो देखना है, क्योंकि इसमें जो भाग है वो बहुत ही प्लेन ज़्यादा है, तो प्लेन कपड़ा है उससे हम इस तरीके से कट करेंगे।
हमारे पास जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसमें भी इस तरीके से हम कट कर लेंगे, क्योंकि दोनों ही भाग है वो प्लेन जो है वो दोनों ही भाग हमें कटिंग करने पड़ेंगे, तभी ये जो प्रिंट है तभी मिला पाएंगे। तो यहाँ पर हम इस तरीके से कटिंग करेंगे और अब यहाँ पर ये जो मेन फैब्रिक है वो हम इसमें बिछा देंगे और ये जो जॉइंट है वो कटिंग करेंगे। तो हम इस तरीके से इसे बिछा लेंगे और इसके बाद यहाँ पर ये जो कपड़ा है वो जैसे हमने अस्तर में कटिंग किया वैसे ही इसमें भी कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हम बराबर रखेंगे। सिलाई में जितना हम कपड़ा रखते हैं उतना कपड़ा हम रखेंगे और उसके बाद इसे कटिंग करेंगे। के बाद अब हम इसे कटिंग कर लेते हैं। तो ये जो जॉइंट है वो हमने परफेक्टली कटिंग कर लिया है। यहाँ से हम कट लगाएंगे ताकि हमें पता चले कि ये मिडल का है। जब जॉइंट लगाएंगे तब हमें ये जो है वो काम आएगा। तो ये जो कटिंग है वो umbrella lehenga cutting होकर एकदम रेडी है। तो ये था आज का हमारा वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।